अगर आप पनीर खाने के शोकीन है तो प्लीज आप इस नियू रेसिपी को जरूर एक बार ट्राइ कीजिए यह है सूरती फेमस पनीर चीज घोटाला जो खाने में बहुत टेस्टी और क्रीमी होती है जिसको पराठे के साथ नान के साथ या फिर पाओ के साथ भी सर्फ किया है तो देखिए हमारी कितनी अच्छी रेसिपी बन कर रेडी हुई है तो आपका ज्यादा टाइम ना लेते वे वीडियो स्टार्ट करते हैं अगर आप मेरे चैनल पननाए है तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलिए तो इधर मैंने ले लिया यह देखिए हमारी प्यूरी बन कर रेडी है और साथ में हम ले रहे हैं पनीर को जिसको हमें ग्रेट करना है अधर में ले रहे हैं मुजरेला चीज आप कोई भी चीज यूज कर सकते हैं तो चलिए आपका टाइम बेस ना करते हुए रेसिपी स्टार्ट करते हैं तो मैं इधर ले लिया है एक पैन जिसमें मैंने ओईल डाला है उसके साथ मैंने डाल देख दो तेज़ पत्ता आप्त दो लोंग और थोड़ा सा काली मिर्च एक एलाइची और साथ में अट कर रहे हुँ है तमेटो प्यूरी इसको अच्छे से मिक्स कीजिए और मिक्स करने के साथ ही हम इसमें अपने मसाले भी आड़ कर देंगे सबसे पहले हम इसके अंदर सॉल्ट एड़ कर रहे हैं जिसे ह कोरियंडर पाउडर हम इसमें कोई एक्स्टर मसाले यूज नहीं कर रहे हैं बस इनी मसालों साथ हमें अपनी यूरी रैड़ी करनी है यह देखिए हमारा मसाला अच्छे से पग गया है ओयल रिलीज होने लगा है तो अब हम इसमें एड़ कर रहे हैं चॉपड कैपसिकम य तो चलिए इसको थोड़ा देखिए इसके अंदर हम एड़ कर रहे हैं फ्रेश क्रीम आप इसमें मलाई भी यूज कर सकते हैं जिससे जो हमारी ग्रेवी बनेगी वो बहुत ही थिक और क्रीमी टेक्श्चर देगी कि यह देखिए और रिलीस होने लगा है साथ में मैं आड़ कर रही हूं गरम मसाला कि इसको अच्छे से पका लेंगी कि साथ में मैं आड़ कर रही हूं चॉप्ट कॉरियंडर लेव्स अब हम इसमें आड़ कर देते हैं अपना पनीर जो हमने ग्रेट करके रखा हुआ था आप इसके अंदर पानी आड़ कर सकते हैं मैं इदर वन कप ओफ वडर इसमें आड़ किया है मैंने तो चलिए अपने पनीर को पकने देते हैं थोड़ी देर लेड लगा देते हैं यह देखें पकना शुरू हो गया है साथ में हम इसमें आड़ कर देते हैं ग्रेटेड चीज जो हमने ग्रेट करके रखा हुआ था यह देखिए हमारी रेसिपी बनकर तयार है हमारा पनी चीज घुटाला बिलकुल रड़ी है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब केजिए और घंटी के बिटन को दबाना बिलकुल न भूलिए तो लास्ट में हम इसमें आड़ कर देते हैं थोड़ा सा बटर तो हमारी सूरत की फेमस रेसिपी बनकर रेड़ी है आप इसको एक बार जुरूर ट्राइ किजिए आपको यह रेसिपी बहुत बसंद आने वाली है थैंक्स फॉर वाचिंग मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में बाबाइ गार्ण